आज मिन आपको बताऊंगा कि कुबेर अपलिकेशन से अपना जो पैसा है, जो आप पैसा कमाते हो इसको कैसे विड्रो कर सकते हो बैंक एकाउंट में तो कुबेर अपलिकेशन को आपने प्रोट किया तो प्रोट करने से जोभी लोग ज्वाइन कर रहे हैं आपको कमिशन मिलता है वो कमिशन को आप पैसा जो है विड्रो किसे कर सकते हो बैंक में बहुत साई लोगों ने मुझे पूछा है और बहुत अच्छा एक अप्लिकेशन है कुबेर जिससे कि आप अपना खुद का बिजनस जो है स्टाट कर सकते हो तो चली हम लोग जान लेते हैं कि बैंक में अगर पैसा लेना है अपना जो हमनों अर्णिंग कर चुके हैं उसको हम कैसे निकालते हैं पैसा सबसे पहले जो है दोस्तों यहां पर आपको कुपेर जो एप है यहां पर इसको जो है प्रमोटर का एक option दिखाई देगा इस promotor option के उपर में आपको यहां पर click करना है click करने के बाद आपको यहां पर उसके नीचे में दिखाई देगा दो option एक become promotor एक आपको दिखाई देगा dashboard dashboard के उपर में आपको यहां पर जो है click कर देना है उसके बाद यहां आपको जो है आपको सारा income दिखाई देगा जो भी commission आपने कमाया है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं 21-9 रुपे यह amount और जो है bank में जो amount आ जाता है जिसको आपने withdraw कर लिया है वो यह amount होता है ठीक है तो यह commission होता है जो भी transition से commission आपको मिल रहा है वो होता है यहां पर total referrals होते हैं यहां पर जो आपने refer किये है company में और यहां पर जो balance होता है इसको आप bank में withdraw कर सकते हो देख सकते हो pending amount है और इसके निचे में add payout request लिखा हुआ है तो यहां पर add payout request जो है इसके उपर में आपको यहां पर click करना है ठीक है यहां पर हम लोग click कर देत है इसके बाद आपको यहां पर option मिल जाता है यहां पर देखिए अगर आपको कुबेड वालेट में यह सारा पैसे चाहिए तो आप इसको submit करकर ले सकते हो लेकिन अगर बैंक अकांट में चाहिए तो यहां पर bank account को option एक आ रहा है यहां पर इसको bank account के उपर में click करना है इ देखिए यहां पर जो आपका 968 रुपी जो आपको लेना है इसमें से 3.75 परसेंट और सर्चार्ट जो है 7 रुपय अगर देगा तो आपको टूटल कितना मिलेगा 924 रुपया आपको यहां पर मिलने वाला है bank account में उसका डीटेल यहां पर है इसके लिए आपको अपना bank name और जैसे कि state bank of India हो गया और बैंक में जो आपका account name है जैसे कि माल लिए आपका नाम जो होता है जिस नेम से आपने bank account ओपन किया है वो name account number फिर से अकाउंट नमबर आफसी कोड पैन काड और अधार काड डलना पड़ता है तो यह सारा डीटेल पहले आपको भड़ना होगा तो जैसे कि यह सारा डीटेल यहां भड़ा जा चुका है बैंक नेम बैंक एकाउंट नेम जो होता है जैसे कि मेरा हो गया नाम अभी से एकानन ठीक है उसी तरह अपना नाम लिग दीजिए bank account में जो name है account number फिर से IPC code पैन काड और यहां पर अधार नमबर डालना है आपको आप रिक्वेस्ट करके अपना पैसा जो है ना बैंक में रिक्वेस्ट डाल चुके है तो go to dashboard को हम लोग यहां करते हैं क्लिक तो यहां आप देख सकते हो कि आपका रिक्वेस्ट जो है 968 रुपीच का प्लेस हो चुका है यहां पर आपको देखिए amount जो है 0.79 पैसा के वा वांदिंग में आपका यहां पर और यहां पर यह है आप जो पैसा ले चुके होते है जैसे कि 909 रुपया और 1200 और यह अरत्य बैंक में आपना की चुका 10-30 और 3-4 दिन में आपके Rec IMD after hat प्रोसेस है बैंक में विड्रॉव करनेगा कुवेड एप साइट है इसको जरूर नूट कर लीजिए जोईन करने के लिए और ट्रेनिंग के लिए यहां पर हाउटू जौइन में जाना है आपको और मेरा रैफर कोड से आपको जोईन करना है तो यह रैफर लिंक है रैफर को करने के लिए तक कि आपको इस सिस्टम के बारे में से अपलिकेशन के बारे में फूरा नॉलेज हो सके यह रैफर कोड मैंने यहां पर भी दिया हुआ है इसको जरूर नोट कर लीजिएगा जोईन करने के लिए काम आएगा रैफर कोड डालना पड़ता है अगर आप घर से अनलाइन टीचिंग के दोरा पैसा कमाना चाहते हो तो एक लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिशन में आप उसको फॉलो कर सकते हैं अर्णिंग करने के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और कॉमेंट कर दें कोई कुश्चन हो डाउट ह उससे आप बात कर सकते हो आप अगर नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन में को दबाईए इस तरह के वीडियो जब भी मैं अप्लोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको जरूर मिल जाएगा तो अपना बहुत इससे हिमत मिलता ह है और मोटिफिशन मिलता है नए वीडियो बनाने के लिए तो उसको एक नोट बिलकुल ना करें दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और कॉमेंट जरू कर दें धन्यवाद